तो साथियों, गुड न्यूज़ ये है कि छात्रवृत्ति का जो पोर्टल है वो ओपन हो चुका है। बाकायदा डीडब्ल्यू की तरफ से नोटिस भी जारी हुआ है। तो सेकंड फेज का जो छात्रवृत्ति का पूरा शेड्यूल रहने वाला है उसके बारे में ए टू जेड मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। यानी कि आप कब से फॉर्म भरोगे, आपका कब करेक्शन होगा, आपकी Scholarship कब आएगी, कितना बजट रहने वाला है, Scholarship आएगी या फिर नहीं आएगी, कितने परसेंट लोगों की आएगी, ये तमाम सारी चीज़ें जो है आप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। इसके अलावा बचे हुए छात्रों का स्टेटस इस दिन तक जारी हो जाएगा और करेक्शन का कब से होना शुरू होगा, ये सारी चीज़ें बताऊंगा। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल और नॉलेजेबल रहने वाला है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं कर दो, क्योंकि अभी भी पचपन परसेंट ऐसे लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और रेगुलर बेसिस पे वीडियोस देखते हैं। तो भाई वीडियोस जब देखना ही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बाकी वीडियो को लाइक कर दो अगर अच्छा लगता हो, शेयर करना दोस्तों में। चलिए विदाउट एनी फर्दर मैं अपने TELEGRAM channel पे अपलोड कर दूंगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन।
हो गई तो
तो विषय क्या था भाई, डीडब्ल्यू की तरफ से कल की शाम को ये आया था और इसके बारे में आपको मैं सारा जानकारी जो है उसको दे देता हूँ। वित्तीय वर्ष शैक्षिक सत्र 2022-23 हेतु प्रदेश के अंदर व बाह्य प्रदेश में अध्ययनरत उत्तर प्रदेश के मूल निवासी छात्रों का ओवरऑल यही है, कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं तथा अन्य दसमोत्तर कक्षाओं का ऑनलाइन आवेदन फॉर्म, यानी कि फिर से जो टाइमिंग है पोर्टल को एक्टिवेट किए जाने इसके संबंध में है। तो हम डायरेक्टली बात करेंगे मेन पॉइंट पे, कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं एवं समस्त दसमोत्तर कक्षाओं हेतु वर्तमान समय का क्या है और अब संशोधित टाइम टेबल क्या है। तो भाई 10 दिसंबर 2022 तक आप मतलब दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं कोई सा भी हो, आप अपना फॉर्म जो है उसको भर के कॉलेज में सबमिट कर सकते हो। वही सेम काम चलेगा भाई post matric other than inter के लिए। फिर 16 तारीख से आपका जो फॉर्म है वो पीएफएमएस सॉफ्टवेयर के द्वारा सत्यापित किया जाएगा, वही काम यहाँ पे भी चलने वाला है। ओवरऑल आपको यही कहूँगा कि हाँ, 28 दिसंबर 2022 तक क्या होगा कि आप जो है यहाँ पे सारी चीज़ें आपको बता देता हूँ कि 28 दिसंबर 2022 से आपका जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में भेजे जाने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। किन छात्रों का, जो 7 नवंबर के पहले भरे थे, समझ गए। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे यथावत रहने वाला है। सेम कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं एवं अन्य दसमोत्तर कक्षाओं के फ्रेश और रिन्यूअल के छात्रों का, तो यहाँ पे <clears throat> जो समय टाइम टेबल है वो चेंजेस देखने को मिलेगा। 1 से लेकर 10 दिसंबर तक वो फॉर्म अपना भरेंगे। इसके अलावा फिर क्या होगा कि वो अपना प्रिंट आउट जो है 3 दिन के अंदर निकालेंगे। 14 तारीख तक कॉलेज में हर हाल में सबमिट करना होगा। उसके बाद 19 तारीख तक कॉलेज वाले उसको फॉरवर्ड करेंगे। 30 तारीख तक वो आ, मतलब आपका स्टेटस जो है वो दिखना शुरू होगा।
इसके अलावा पी एफ एम एस से पाँच जनवरी तक आपका करेक्शन जो है वो मतलब करके सारा डाटा है जो वो सबमिट कर दिया जाएगा। और वही आपको बता दूँ कि उसके बाद उसके बाद क्या होगा साथियों कि जैसे कि पुनः यहाँ पे डाटा को चेकआउट किया जाएगा और जो छात्र बचे हैं उनका चौदह जनवरी से चौदह फरवरी के बीच में छात्रवृत्ति जो है वो भेजी जाएगी। और यहाँ पे सात फरवरी से लेकर अट्ठाईस फरवरी तक जो छात्रवृत्ति है वो भेजी जाएगी। और फिर पी एफ एम एस प्रणाली के थ्रू अगर हम बात करें वो कब भेजी जाएगी, वो चौबीस फरवरी दो हज़ार तेईस से दस मार्च यानी कि कक्षा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के जो छात्र हैं उनका चौबीस फरवरी दो हज़ार तेईस तक भेज दी जाएगी। और दस मार्च तक किनका जो यू जी पी जी के छात्र हो गए, बी ए बी एस सी कर रहे हैं, बी टेक बी फार्मा कर रहे हैं, N M G N M कर रहे हैं, बी एड डी एल एड कर रहे हैं, इन तमाम छात्रों का दस मार्च तक जो है वो भेज दिया जाएगा। समझ गए? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जो है ये रहने वाला है। ओवरऑल अगर अभी आपको समरी बता दूं, समरी के रूप में अगर मैं डिस्कशन करना चाहूँ तो भाई समरी देखो यही कह रहा है कि चौबीस फरवरी तक आ जाएगा कक्षा नौवीं, दसवीं ग्यारहवीं, बारहवीं के छात्रों का छात्रवृत्ति और दस मार्च तक इनका आ जाएगा। बाकी पंद्रह दिसंबर से कक्षा नौवीं दसवीं का आना चालू हो जाएगा Scholarship और अट्ठाईस दिसंबर से जो प्री मतलब post matric other than inter के हैं उनका आना शुरू हो जाएगा। आप समझ रहे हो कि नहीं मैं क्या कहना चाहता हूँ? तो ओवरऑल यही है कि शेड्यूल पूरा समझ गए। स्टेटस जो है बचे हुए छात्रों का कब तक आ जाएगा उसके बारे में बताएंगे, लेकिन आपको फॉर्म कहाँ से भरना है सबसे पहले उसके बारे में।
Scholarship से जुड़ी कोई भी अपडेट पानी हो तो आपको सिंपली क्रोम पर बोर्ड्स एग्जाम जो है उसको टाइप करके सर्च कर देना है। जैसे आप यहाँ पे टाइप करके सर्च करते हो बोर्ड्स एग्जाम, आपको पहला इंटरफेस खुल जाएगा और वहीं पे क्लिक करना है, जिससे आप डायरेक्टली होम पेज पे चले आओगे। और यहाँ पे UP Scholarship online 2022-23 फॉर्म आपको दिख रहा होगा, यहीं पे आपको क्लिक कर देना है साथियों। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है हल्का सा। और जैसे आप आते हो आप आपको अपना फॉर्म जो है वो कहाँ से भरना है, कैसे भरना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आप लोग फ्रेश के हो, रिन्यूअल के हो, यहीं से अपना जो फॉर्म है उसको भर सकते हो। तो without any bug, without any issue आप यहाँ पे अपना फॉर्म विजिट करके भर लो और किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं।
बाकी छात्रों के स्टेटस के बारे में बात करें तो उनका जो स्टेटस है वो अगले मतलब दस तारीख के बाद से कंप्लीट सो आउट होना शुरू हो जाएगा, वही करेक्शन भी शुरू होगा। बाकी तो अभी प्री मैट्रिक के जो छात्र हैं उनका स्टेटस सो आउट होना शुरू हो गया है, समझ गए? तो आपको हताश नहीं होना है। बाकी का कोई डाउट रहता है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझको फॉलो करके मैसेज कर सकते हो। चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर दो, क्योंकि अगर Scholarship के फील्ड में ऑथेंटिक अपडेट पाना है तो हमारे साथ जुड़ना होगा, अदरवाइज़ मत करो। बाकी का अगर आपको Scholarship पाना है तो इस वीडियो को देखो। बाकी अभी स्टेटस आपका जब सो आउट होगा तो करेक्शन करना है, कैसे करना है, कहाँ करना है, कहाँ से करना है, ये सारी चीज़ें ए टू जेड एकदम कंप्लीट स्टार्टिंग फेज से आपको बताया जाएगा हमारे चैनल पे। तो जुड़ जाओ, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों में भी शेयर कर दो। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।